अरे बेटा ये क्या हो गया? और ये मेरे बाबू। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। और जी अभी सुबह का टाइम हो रहा है, सुबह के लगभग साढ़े पाँच बज रहे हैं और मैंने साफ़ सफाई सारी कर ली है घर में। और जैसा कि आज दूसरा नवरात्रा है तो दूसरे नवरात्रे को इतनी ज़्यादा तैयारियां नहीं करनी होती हैं जितना कि पहले नवरात्रे वाले दिन होती है। और मैं यहाँ पे कर रही हूँ थोड़ा सा मेडिटेशन, योगा एक्सरसाइज नहीं करूँगी क्योंकि मेरे फुल फास्ट चल रहे हैं और पूरे नौ दिन तक मैं फास्ट रखती हूँ पूरे। और ये वाले जो नवरात्रे हैं चैत्र वाले, ये मैं पूरे ही रखती हूँ और जो दूसरे वाले नवरात्रे आते हैं वो मैं आगे पीछे के रखती हूँ, यानी पहला और लास्ट का। और जी अभी मैं आ गई हूँ सुबह सुबह नहाकर और छः बजे तक मैं पूरा रेडी हो जाऊँगी पूजा करने के लिए। और यहाँ पे काट ले रही हूँ बाल, तो बाल मैंने कल धो लिए थे, आज नहीं धोए हैं। और बने रहिएगा आप ब्लॉग में एंड तक। और वीडियो पे जो भी पहली बार आते हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।
Looking past my reflection, thinking about what you mentioned. It was supposed to be the one to take every.
और जी दोस्तों अभी मैं पूरा अच्छे से रेडी हो चुकी हूँ और आज मैंने पहन लिया है सरारा। तो ये सरारा मुझे बहुत पसंद है और मैं इतना ज़्यादा इसको पहन चुकी हूँ कि अभी भी मुझे इसे ही पहनने का मन करता है। साड़ी से बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है ये। तो बस थोड़ी बहुत तैयारियाँ मैंने और कर ली हैं और दिया जला दिया है, धूप दीप दोनों जला दी हैं और कथा भी पढ़ ली है। तो ध्रुव आज आ गया है, तो आज मैंने ध्रुव के साथ बैठ के कथा पढ़ी है और थोड़ा थोड़ा परेशान करता है, चीज़ों को इधर से उधर फेंकता है, तो बाकी मैं कर लेती हूँ, थोड़ा बहुत इसे बातें बातें कर लेती हूँ तो ये करने देता है। और अभी आप देख सकते हैं हवन कुंड में हवन छोड़ रहा है ये। मैं जो मंत्र है वो बोल रही हूँ ओम ब्लीम क्लीम का, तो ध्रुव यहाँ पे हवन छोड़ रहा है, तो मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। और फर्स्ट टाइम ध्रुव ने इस तरह से मेरे साथ पूजा की है। और मैंने कल के ब्लॉग में आप सबको बताया था ना कि मैं कोई भी सुबह की पूजा करती हूँ तो ध्रुव कभी भी मुझे अकेला नहीं छोड़ता है, हर पूजा में मेरे साथ होता है पूरे नौ दिन तक। और जब ये छोटा था, मतलब बहुत छोटा था, तब भी इसने पूरे नौ दिन तक ये सुबह ही छः बजे उठ जाता था और हर हर दिन की पूजा इसने इसी तरह से की थी हमारे सबके साथ बैठ के। और अभी मैं कर ले रही हूँ आरती यहाँ पे माता रानी की और पूजा मेरी हो चुकी है। तो जी सुबह के सात बजे से पहले पहले मैं पूजा कर लेती हूँ और ये टाइम सबसे ज़्यादा अच्छा होता है पूजा करने का। इस टाइम पे एक बहुत ही अच्छी सी फीलिंग आती है पूजा करते टाइम पे। तो पूजा हो गई थी और मैं आ गई थी ग्रिल पे कूड़ा फेंकने के लिए। तो कूड़े की जो ट्रॉली है वो सात साढ़े सात बजे लगभग आ जाती है। और कभी-कभी ऐसा होता है कि हम आरती कर रहे होते हैं तो उधर कूड़े की ट्रॉली आ जाती है और ऐसा अक्सर होता है। उसके बाद जी मैंने लगा दी है मशीन। और वैसे तो दिन आज बृहस्पतिवार है और तारीख है आज तेईस और आज मैं दिन और तारीख दोनों बताना भूल गई आपको स्टार्टिंग में। तो अभी आदत नहीं हुई है धीरे धीरे आदत हो जाएगी तो आपको अच्छे से समझ में आ जाए करेगा आज कौन सा दिन है, तारीख है। तो जी दिन तारीख मैंने बता दिए हैं आपको और अभी मैं लगा दे रही हूँ यहाँ पे कपड़े। तो कपड़े धुल चुके हैं, बस एक ही वॉश के थे, ज़्यादा नहीं थे। मशीन का पानी मैंने निकाल दिया है और जो कपड़े हैं उनको अभी मैंने ड्राई करने के लिए छोड़ दिया है। तो कपड़े जब तक ड्राई होंगे तब तक मैं दूसरे काम कर लूँगी। और जी अभी मैं आ गई हूँ छत पे, तो सुबह सुबह जितना भी मुझसे काम हो पाता है उतना मैं कर लेती हूँ पूरे व्रत में। उसके बाद दिन भर में ज़्यादा काम नहीं हो पाते हैं और इतना काम होता भी नहीं है वैसे दिन भर में, सुबह को और शाम को ही ज़्यादा काम होता है हमारे घर में। और सुबह को कपड़े धोना, झाड़ू पोछा करना, ये सारे काम सुबह की जो एनर्जी होती है ना उसके साथ ही हम कर लें तो ज़्यादा अच्छा रहता है। बाकी दिन भर में तो बहुत ज़्यादा लेजीनेस आती रहती है। और जी अभी हस्बैंड चले गए हैं काम पर, तो आज वो बहुत सुबह ही चले गए। और मैंने यहाँ पे चढ़ा दी है कढ़ाई। और आज मखाने खाने का मन था क्योंकि आज दूसरा व्रत है, तो थोड़ा थोड़ा सा लग रहा था कि कुछ ऐसा होना चाहिए जिसे खा के थोड़ा सा बॉडी रिलीफ मिले बॉडी को। तो मैंने यहाँ पे भून लूँगी थोड़े से मखाने और एक साथ में आधा पैकेट भून के रख लूँगी क्योंकि ये हस्बैंड को भी बहुत पसंद है। और जी फ्रेंड्स यहाँ पे मखाने मेरे भुन गए हैं और मैंने अपने लिए बना ली है चाय एक कप। तो ये एक कप से ज़्यादा ही बन गई थी। एक्चुअली में एक कप जब चाय हम बनाते हैं तो थोड़ी सी एक्स्ट्रा बन जाती है, ऐसा अक्सर होता है मेरे साथ। उसके बाद मैंने रख दी है यहाँ पे मूंग की और मसूर की दाल बनने के लिए। ये ध्रुव के लिए रखूँगी, उसे दाल चावल बहुत ज़्यादा पसंद है और जब भी मैं दाल चावल बनाती हूँ वो पेट भर के खाना खाता है, तो इसलिए मैंने रख दिया उसके लिए दाल बनने के लिए। और जब से ये नानी के घर से आया है तब से इसने पेट भर के खाना ही नहीं खाया अभी, तो बस मैंने इसके लिए दाल बनने रख दिया है और मैं अपना नाश्ता एंजॉय कर लूँगी। तो आ जाइए आप सब भी गर्मा गर्म चाय पीने के लिए। और आज चाय बहुत ज़्यादा हो गई थी तो मैंने थोड़ी सी चाय बाद में पी थी गर्म करके। और जी उसके बाद यहाँ पे ध्रुव कर रहा है मस्ती बहुत सारी, तो इसके इसको मिल गया ये कारबोल का गत्ता, तो बस इसी को लेके और पूरा पहन लिया है इसने अपने सर के ऊपर और पहन के मस्ती कर रहा है बहुत ज़्यादा। और यहाँ पे मैंने कर दिए कपड़े चेंज अपने, क्योंकि जो सरारा है ना वो काफ़ी नीचा है तो उसमें काम करने में बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, तो इसलिए मैंने कपड़े चेंज कर दिए हैं। और अब मुझे काम करने में ना दिक्कत भी नहीं होगी। और फिर वो थोड़ा सा एक्सपेंसिव भी है तो काम करते टाइम पे थोड़ा सा एक डर रहता है कहीं से फट वट ना जाए, उसमें नेट लगी हुई है ना बाजू में।
अरे ये कौन है? कौन है ये ये ध्रुव है। अरे बेटा ये क्या हो गया? और ये मेरे बाबू को क्या हो गया? अरे निकल गया। <laughs> अच्छा जा। राधे राधे बोलो। माता की बोलो, जय माता की, जय माता दी। जोर से बोलो, जोर से बोलो, जोर से नहीं बोलना, धीरे बोलोगे तो बोल दो फिर जय माता दी। जय माता दी नहीं बोलोगे, राधे राधे बोल दो फिर। और क्या बोलना चाहते हो? कल्ली ये देखो, ये देखो, बैठो नीचे से डाउन हो जाओ। ये देखो, ये देखो, ये इतने शैतान बच्चे।
मम्मी गाड़ी आ गाड़ी गोदी आ जाओ गोदी गोदी आ जाओ।
हाँ जी। हम्म।
और अब मैं आ गई हूँ सीधे kitchen में। ध्रुव के साथ बहुत ज़्यादा मस्ती हो गई आज, काफ़ी मैं उसके साथ खेल ली और एक टाइम के बाद खेलते खेलते ना वो परेशान करने लग जाता है, बहुत ज़्यादा इरिटेट कर देता है मुझे कभी-कभी। तो बस अभी मैं kitchen में आ गई हूँ और मैंने यहाँ पे काट के रख दी थी गोभी आलू, सुबह को ही काट के रख दिए थे, तो आज गोभी आलू बनाऊँगी। और ध्रुव मुझे बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है अभी भी। इसको छाता मिल गया था तो छाते को बार-बार खोलता है, लेकिन इसे बंद करना नहीं आता है, तो मुझसे खुलवाता है और मुझसे बंद करवाता है और अपने आप खोलता है बटन दबा के। तो इसे ये करने में बहुत मज़ा आता है। और मैं बना रही हूँ यहाँ पे आलू गोभी की सब्ज़ी, हस्बैंड के लिए बनाऊँगी। तो अभी भी देखिए एक मतलब इन इन के लिए बना रही हूँ मैं, फिर भी मुझे ज़्यादा लग रही है। और मैंने सिर्फ थोड़ी सी गोभी का पेड़ बनाया है, ज़्यादा नहीं, एक इसमें आलू डाल दिया था। और बिना लहसुन प्याज का बना रही हूँ, तो तीन जगह मुझे खाना बनाना पड़ता है। इधर ध्रुव के लिए बनाया था दिन में दाल चावल, और हस्बैंड के लिए बना रही हूँ गोभी आलू की सब्ज़ी, साथ में बनाऊँगी रोटियाँ, जो भी वो खाएंगे, पूड़ी खाएंगे या पराठा खाएंगे। और फिर अपने लिए बनाऊंगी सबसे बाद में। अपने लिए सबसे बाद में इसलिए बनाऊंगी क्योंकि व्रत का खाना बनाना होता है तो ये सब खाना बिल्कुल दूर रखना पड़ता है। तो बस मैंने सब्ज़ी इनके लिए बना दी है आलू गोभी की, बहुत ही मस्त बनकर तैयार हो गई है। और मैंने ले लिए हैं दो खीरे और कुछ गोभी ले ली है, एक दो आ, मतलब थोड़े से टुकड़े ले लिए हैं गोभी के, और थोड़ा सा लौकी काट लिया था, एक दो आलू काट लिए थे। और मैं बना रही हूँ यहाँ पे समा के चावल की खिचड़ी, और खिचड़ी के साथ आज खीरे का रायता बनाऊंगी। बहुत ही सादा सिंपल सा डिनर बना रही हूँ। और खिचड़ी में मैंने सिर्फ हरा मिर्च और ज़ीरा और थोड़ा सा हींग डाल दिया है। हींग के बाद जी जो मैंने चॉप करके सब्जियां रखी हुई थी वही सब्जियां डाल दी हैं। सब्जियों में है आलू, लौकी, गोभी और साथ में है एक टमाटर। और यहाँ पे मैंने ग्राइंड कर लिया है खीरा, अच्छे से छील के इसका रायता बनाऊंगी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और व्रत में ना ज़्यादातर दही खाने का बहुत मन करता है, ख़ासकर हम अगर कोटू का पकोड़ा या पकौड़ी कुछ भी खा लेते हैं ना तो उसके साथ हमें दही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और दही काफ़ी लंबे टाइम तक हमारे बॉडी में एनर्जी रखता है और साथ साथ में नींद भी बहुत अच्छी आती है दही खा के। तो मैंने दही का रायता बनाने के लिए दही डाल दही में थोड़ा सा डाल दिया है ग्रीन चिली चॉप करके और जो खीरा मैंने ग्राइंड किया था वो खीरा ऐड कर दिया है और साथ में भुना हुआ जीरा डाल दूँगी और इस जीरे में हींग भी है और डाल दिया है सेंधा नमक और बस यहाँ पे बनके तैयार हो गया है खीरे का ज़बरदस्त रायता। खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी होता है कि मैं क्या ही बताऊँ। थोड़ा सा ब्लैक पेपर भी डाल दिया है ऊपर से, इसमें इससे क्या होगा, थोड़ा सा टेस्ट और अच्छा हो जाएगा इसमें। और जी बाद में मैंने थोड़े से छोंक लिए थे ये सूखे आलू जो कि इसमें से हस्बैंड ने और मैंने दोनों ने ही खाए थे हमने। और जी ये खीरा है, एक खीरा कट कर लिया था। और ये मेरे दिन भर में से सबसे इम्पोर्टेंट काम होता है ध्रुव को खाना खिलाना। अगर मैंने इसको खाना खिला दिया तो मान लो मेरा पूरा दिन अच्छा जाता है और जिस दिन ये खाना नहीं खाता है उस दिन माइंड पूरा डिस्टर्ब रहता है कि बच्चे को क्या खिलाऊं। तो जिस दिन दाल चावल या फिर खीर ऐसा कुछ बन जाता है तो काफ़ी अच्छे से ये पेट भर के खाना खा लेता है और इसे खिलाना काफ़ी आसान भी होता है इस तरह का खाना। और खा लिया था इसने, थोड़ा बहुत खाया था लेकिन खा लिया था। तो सोने से पहले मैं इसका पेट भरा देती हूँ ताकि ये अच्छी नींद ले पाए। और चलिए आज का वीडियो करूँगी यहीं पे एंड और मिलूँगी आप सबसे कल के एक अच्छे से ब्लॉग में। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और जी इसी तरह से प्यार सपोर्ट बना के रखिए।